Hi everyone, welcome to the teachers YouTube channel. आज की यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। क्यों? क्योंकि आज की इस एक छोटी सी वीडियो में हम हरियाणा के तकरीबन पंद्रह ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो आपके पीवाईक्यू भी हैं और साथ में जब हरियाणा का गठन हुआ, हरियाणा का फॉर्मेशन हुआ, वहाँ से ये क्वेश्चन डायरेक्टली उठाए जाते हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं हरियाणा HTET की या हरियाणा CET की या हरियाणा का कोई भी एग्ज़ाम जिसके अंदर haryana GK आती है, तब आपके लिए यह क्लास बहुत ज़रूरी हो जाती है देखने के लिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब हुई तो उससे पहले हरियाणा किस राज्य का हिस्सा था? उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार या फिर दिल्ली? इसका राइट आंसर रहेगा यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश। ध्यान दीजिएगा, मैं बात कर रहा हूँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की। इससे पहले हम तो जो हरियाणा है वो तो पंजाब का हिस्सा था ही, लेकिन पंजाब किसका हिस्सा था? तो उत्तर प्रदेश का। तो इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा गठन के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? हरियाणा का गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। तो हम बात कर रहे हैं उन्नीस सौ छियासठ में भारत के राष्ट्रपति कौन थे? Very very most important question और यह बहुत बार एग्जाम्स में पूछा भी गया है। तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, यह क्या थे? उस समय पर राष्ट्रपति थे और पहले यह उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। कौन? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। चलिए, हरियाणा की सीमा सर्वाधिक किस राज्य के साथ लगती है? पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश? राजस्थान के साथ हमारी सबसे ज़्यादा तकरीबन बारह सौ इकसठ या फिर बारह सौ बासठ किलोमीटर लगती है। किसके साथ सबसे ज़्यादा? राजस्थान के साथ। आपको पता होनी चाहिए, राजस्थान के साथ हमारी सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगती है बारह सौ बासठ किलोमीटर या बारह सौ इकसठ भी काफ़ी बुक्स में दे रखा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के उत्तर में कौन सा प्रदेश स्थित है? हरियाणा के उत्तर में पूछ रहा है, उत्तर में उत्तर कौन सा हुआ? यहाँ पर देखिए, अगर पूर्व में पूछे इस तरफ, इस तरफ पूछे तो इस तरफ है आपका यूपी पूर्व। पश्चिम में पूछे तो यहाँ है आपका पंजाब, यहाँ तक है आपका पंजाब। और फिर यहाँ से शुरू हो जाता है आपका राजस्थान, यहाँ तक आपका राजस्थान, यहाँ दिल्ली है आपकी और यहाँ पर राजस्थान, राजस्थान। तो कहाँ पूछ रहा है? उत्तर में। तो पूछ रहा है इस तरफ, इस तरफ, तब आपका क्या रहेगा? हिमाचल प्रदेश। ध्यान ध्यान दीजिएगा, पंजाब मत कर देना क्योंकि पंजाब हमारे इस तरफ टच करता है, बात कर रहे हैं हम इस तरफ की।
चलिए, हरियाणा का स्थापना दिवस कब है? तो हम सबको पता है कि एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब से अलग हुए थे और पंजाब से जब हम अलग हुए थे तो बताइए संविधान के अंदर एक संशोधन किया गया था, क्या किसी को पता है को वह कौन सा संशोधन था? क्या वह अट्ठारहवां संविधान संशोधन किया गया था? हाँ, अट्ठारहवां संविधान संशोधन किया गया था और सत्रहवां हरियाणा को राज्य के रूप में मान्यता दी गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। हरियाणा की राजधानी कौन सी है? हम सबको पता है ही है कि चंडीगढ़ हरियाणा की और पंजाब दोनों की संयुक्त राजधानी है। और हमारा हाई कोर्ट, हमारा हाई कोर्ट भी कहाँ पर है? चंडीगढ़ के अंदर है, जो कि पंजाब का और हरियाणा का संयुक्त है। क्या कोई बता सकता है कि सेक्टर एक या फिर सेक्टर दो में है? इतनी बेसिक नॉलेज तो आपको पता होनी ही चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। हरियाणा की आधिकारिक भाषा कौन सी है? देखिए यहाँ पर हरियाणवी लिखा है तो बहुत सारे कैंडिडेट हरियाणवी के साथ चले जाएंगे, लेकिन आपको गलती नहीं करनी है क्योंकि हरियाणवी एक भाषा ना होकर एक बोली है और बोली में कोई भी ऑफिशियली डॉक्यूमेंटल वर्क नहीं होता, तो हिंदी ही हमारी आधिकारिक भाषा रहेगी। चलिए, हरियाणा में अट्ठावन सौ जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसका प्रारंभ कहाँ से हुआ? अम्बाला छावनी से, अम्बाला छावनी से हुआ था। इतनी बातें आपको ध्यान रख लेनी है। और अम्बाला की जो जेल थी उसमें ही मंगल पांडे को क्या किया गया था? फांसी दी गई थी। क्या आपको पता है? चलिए, ये इसके बारे में कुछ लिखा हुआ है कि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को सुबह 9 बजे अम्बाला में जो सैन्य बगावत की गई थी सैनिकों के द्वारा, यानी कि, तो वह शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, राज्यपाल की बात कर रहा है। हरियाणा के पहला कौन था? धर्मवीर। इसका धर्मवीरा भी आ सकता है, कई कई जगह धर्मवीर लिखा हुआ है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात तक हरियाणा किस प्रांत का भाग था? तो जाहिर सी बात है कि हम पंजाब के साथ थे, हरियाणा पंजाब के साथ था। चलिए, भीमसेन सच्चर फार्मूला कब लागू हुआ? Very very most important question. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा बताइए? इसका आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ उनचास में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रीय फार्मूला कब लागू हुआ था? क्षेत्रीय फार्मूला आपका ऑप्शन सी के साथ हम जाएंगे, 1956 में आपका लागू हुआ था क्षेत्रीय फार्मूला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फजल अली आयोग का गठन कब हुआ? फजल अली आयोग, फजल अली आयोग का गठन आपका उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, 1953 में फजल अली आयोग। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और शाह कमीशन कब आया? Very very most important, Shah commission, Shah commission आपका कब आया था? यहाँ पे तो राइट ऑप्शन ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन सी में लिख रहा है 1956, यहाँ पर आएगा nineteen ninety six, nineteen sixty six, उन्नीस सौ छियासठ आएगा, उन्नीस सौ छियासठ कर लीजिएगा इसको। शाह आयोग संसद में कब पास हुआ? ऑप्शन ए के साथ हम जाएंगे, 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को पास हुआ था।
तो इतने ही क्वेश्चन थे, जैसे कि मैंने आपको बोला तकरीबन पंद्रह question very very most important. एक बात और मैं आपको आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आप जो ये क्वेश्चंस हैं, अगर आप देखना चाहते हैं कि क्वेश्चन कैसे बने हैं, मतलब कि इनकी जो बेसिक क्लास है, तो क्लास एक हम डाल रहे हैं हरियाणा का गठन के नाम से, जिसके अंदर आपके ये सभी क्वेश्चंस और भी बहुत सारे क्वेश्चंस और एक्चुअली वो बने कैसे हैं, उनकी फॉर्मेटिंग कैसी हुई है, कहाँ से कौन सा क्वेश्चन, पेप्सू क्या था, बहुत सारी कमेटीज़, जीवीपी कमेटी क्या थी, एस के धर कमेटी क्या थी, फजल अली आयोग, और जो भी जितनी पहले बार हरियाणा को लेकर कब मांग उठी, तो उसको एक अच्छा सा लेक्चर हमने तैयार किया है। तकरीबन वो तीस मिनट के आसपास होगा या उससे थोड़ा कम या ऊपर ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि अभी हमने उसका टाइम चेक नहीं किया है, उसको फाइनल एडिटिंग करके इस पर डालने वाले हैं, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा। हरियाणा के किसी भी एग्ज़ाम के लिए हमारा यूट्यूब चैनल जीके तो आपको लगातार प्रोवाइड करवा ही रहा है, चाहे हरियाणा के जीके की बात करें चाहे फिर हम नेशनल जीके की बात करें। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, आपका जो भी फेवरेट टॉपिक हो कमेंट करके आप ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।